हेलो दोस्तों आप देखना शुरू कर चुके हैं ग्यान कोस और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं और स्टेलिया टूर आफ स्री लंका 2022 के तीसरे मुकाबले की जो की खेला जाएगा 11 जून को इंडियन टाइम के काउडिंग साब 7 बजे से पलकेले इंटरनेशनल क्रिकेट इस्टेडियम में हम इस वीडियो में बात करेंगे दोनों टीमों की प्लेइंग 11 की, पिछ रिपोर्ट की, हेड टो हेड रिकॉर्ड की करेंगे टीम का कमप्रीजन और जानेंगे कौन से टीम जीतने वाली है इस मुकाबले को इसलिए अगर आपने भी तक हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब पर दीजिए और पास में मैंने बेल आइकन को भी दबा लीजिए जिसे की आने वाली हर वीडियो की नाटिफिकेशन आप तक महुचे सबसे पहले बात करेंगर इन दोनों के बीच हुए head to head मुकाबलों की तो इन दोनों के बीच अभी तक कुल 24 मुकाबले खेले गए हैं जिसमें से आस्टेलिया की टीम 15 मुकाबलों में जीती है वहीं स्रीलंका ने 9 मुकाबलों में जीत असिल की है head to head मुकाबलों के according यहाँ पर आस्टेलिया के टीम काफी strong नजर आ रही है अब बात करेंगर दोनों टीम होगी playing 11 की तो हमें स्रीलंका की ओर से opening करते हुए नजर आएंगे पातुम निसांका और दासुम गुनातिल का वहीं मिडल अडल आलाउंडर्स में देखने को मिलेंगे चरीत सालंका कुसालमेंडेस भानुका रजापक्षा कप्तान दासुम सना का और वानिंदू हसरंगा वहीं बालं लैनम में मौजूद हैं स्रिलंगा की टीम देखने में काफी बेतर नजर आ रही है क्या इस मुकाबले को जीत पाएगी इससे पहले बात करेंगे हम क्या रहेगी अस्टेलिया की फ्लेइंग लेवन तो हमें अस्टेलिया की ओर से उपनिंग करते हुए नजर आएंगे कप्तान एरोन फिंच और डेविड वार्नर वहीं मिडल अर्डर आलाउंडर्स में देखने को मिलेंगे मिचल मार्स, ग्लेन मैक्स, वेल, स्टिवेनी स्मेथ, मारकास इस्टोनिस, मैथिवेड और एस्टेनेगर वहीं बालिंग लैनम में मौजूद है जे रिचर्ड्सन, केन रिचर्ड्सन और जॉस हैजल वूड दोनों ही टीमों का कंप्रिजन किया जाए तो यहाँ पर दोनों ही टीमों की बालिंग लैनम काफी ज़्यादा स्ट्रॉंग नजरा रही है वहीं एक टॉप अडर भी बात की जाए पर लेकेले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में यहाँ के पीच आम दोर पर बैटिंग फ्रेंडली रहती है यहाँ के फर्स इनिंग का एवरेज स्कोर 166 रन है वहीं सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर 148 रन है यहाँ पर अभी तक कुल 20 मुकाबले खेले गए है जिसमें से फर्स बैटिंग करने वाले टीम 11 मुकाबलों में जीती है वहीं सेकेंड बैटिंग करने वाले टीम 7 मुकाबलों में जीती है जबकि 2 मुकाबले ट्राई भी हुए है यहाँ पर अभी तक 263 highest total है वहीं lowest total की बात की जाए तो 88 है यहाँ पर 178 highest chest है वहीं lowest defend की बात की जाए तो 125 है यहाँ पर आज जो भी team toss जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी करना चाहेगी क्योंकि इस पिच पर पहले बल्लेबाजी करना काफी आसान होता है अब बात करेंगर अपने personal prediction की इससे पहले दोस्तों अगर आपने भी तक हमारी toss prediction की वीडियो नहीं देखिए तो इस वीडियो के नीचे description box में आपको toss prediction वाली वीडियो का link मिल जाएगा जो भी ग्यान को स्क्रिकेट पर आच की है toss prediction के लिए हमारे दूसरे चैनल ग्यान को स्क्रिकेट को सस्क्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें link आपको description box में मिल जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद toss prediction वाली वीडियो भी जरूर देखिए अब बात करेंगर अपने personal prediction की तो हमारे analysis के recording इस मुकाबले में match winner रहने वाली है Australia हाँ दोस्तों इस match को जीत कर Australia स्रीलंका को 3-0 से clean sweep कर देगी अगर कुछ भी changes आते है या match से जुड़ी cricket से जुड़ी कोई भी update आती है तो सबसे पहले हम provide करा देते है पर इस ले टेलिग्राम को जाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिए जिसका लिंक इस वीडियो के निचे description बॉक्स में दिया गया है वीडियो पसंद आई है तो like कीजिए जाद सेदा सेर कीजिए और subscribe कीजिए हमारा channel ग्यान कोस पसमें में बेल आइकंग दो भाना बिल्कुल भी मत भूलिए जिसे कि आने वाली हर वीडियो की notification आप तक पहुचे सबसे पहले